हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे और अपने अपने कामों में मस्त और व्यस्त भी होंगे। तो दोस्तों देखिए, ये फूल गुलाब के जो बहुत ही खूबसूरत बड़े बड़े साइज़ का फ्लावर खिला है और ये रोज़ प्लांट जो होता है ना, जो फ्लावर खिलता है वो सबको आकर्षित करता है, चाहे वो बच्चे हो, बूढ़े हो या बड़े हो, सबको अपनी ओर आकर्षित करता है। तो सबको रोज़ प्लांट बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और देखिए कितने सुंदर सुंदर ये फूल हैं। तो मेरे वाटिका में भी बहुत सारे फूल सुंदर सुंदर रोज़ प्लांट खिले हुए हैं। देखिए इधर, फिर भी मुझे रोज़ प्लांट से जी नहीं भरता है और मन करता है और सारे रोज़ प्लांट लाऊं। तो बहुत सारे रोज़ प्लांट मेरे गार्डन में है। फिर भी देखिए मैं नर्सरी से दो तीन रोज़ प्लांट लाई हूँ और उसकी repoting करूँगी। तो उसको repoting मैं कैसे करूँगी इसको और उसकी मिट्टी कैसे तैयार करूँगी वो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो नर्सरी से लाए हुए रोज़ प्लांट्स की repoting मैं आज आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो उससे पहले अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे वीडियो को जो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन की घंटी भी प्रेस कर दीजिएगा दोस्तों, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दिखाती हूँ कि नर्सरी से लाए हुए रोज़ प्लांट्स की repoting मैं कैसे करती हूँ, उसकी मिट्टी कैसे तैयार करती हूँ, वो सब मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो ये दोस्तों देखते रहिएगा, पूरा वीडियो मेरी लास्ट तक देखिएगा ज़रूर। तो दोस्तों देखिए ये है वो ये फ्लावर रोज़ प्लांट्स जो मैं नर्सरी से लाई हुई हूँ और ये तीन कलर हैं। ये देखिए ये ब्राउन ब्राउन रेड ब्राउन है और येलो में है और यहाँ पिंक वाइट के शेडेड में है। तो तीन कलर के मैंने ये रोज़ प्लांट लाए हैं और मेरे पास ये तीनों कलर थे, लेकिन इस बारिश में मुझे ख़राब हो गए थे, तो ये तीन कलर मैं फिर से ले आई हूँ और ये तीनों को रिपोर्ट करूँगी। तो इसकी मिट्टी कैसे बनाती हूँ, बनाई हूँ मैं, वो सब मैं आप लोग को दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितने सुंदर सुंदर ये कलर के फ्लावर खिलते रहते हैं। ये हाइब्रिड वैरायटी के रोज़ प्लांट है और ये बड़े बड़े साइज़ के फ्लावर खिलते रहते हैं। ये येलो कलर के हैं और ये रेड कलर के हैं और ये पिंक कलर के हैं। तो चलिए इसकी मिट्टी तैयार करते हैं। तो दोस्तों देखिए ये मैंने पूरे गमले में मिट्टी रखा है नीचे और मिट्टी में मैंने गोबर की खाद मिला रखी है। तो इस तरह मैंने मिट्टी बनाया डाला है, गोबर और मिट्टी एक साथ मिला के रखा है। और ये देखिए ये पोटास है और ये ये थोड़ी सी फंगिसाइड है और ये कोकोपीट है। तो कोकोपीट और फंगिसाइड और ये पोटास तीनों ऊपर से मैंने डाला है, क्योंकि ए, एक साथ ही गोबर और मिट्टी को बना के मैंने रख लिया था। और ये वर्मी कंपोस्ट है, केचुए की खाद, तो इसको भी मैं थोड़ी थोड़ी डाल देती हूँ। ये वर्मी कंपोस्ट बहुत अच्छा होता है दोस्तों हमारे प्लांट्स के लिए। तो गोबर की खाद तो मैंने मिट्टी में मिला के रखा है और ऊपर से ये वर्मी कंपोस्ट में मिला रही हूँ। तो इस तरह देखिए ये सभी मिट्टी मैं तैयार कर रही हूँ इस तरह डाल के सभी कोकोपीट, वर्मी कंपोस्ट और गोबर की खाद, मिट्टी। तो आधे आध मिट्टी और गोबर की खाद लिया है, थोड़ी सी मैंने कोकोपीट लिया है, फंगी साइड लिया है और थोड़ी सी बर्मी कंपोस्ट लिया है। तो इस तरह मिट्टी मैंने तैयार कर लिया है। तो चलिए इसको मिला देते हैं अच्छे से। तो मिट्टी को अच्छे से मिलाने के बाद उसमें हम प्लांट लगाएँगे। तो देखिए ये सभी मिट्टी को मैं मिला दे रही हूँ दोनों पॉट्स में। और तीन प्लांट है तो तीन में यहाँ एक गमले हैं तो तीनों को मैंने बना लिया है। देखिए तीनों में मैंने मिट्टी तैयार कर ली है। ये मिट्टी बहुत अच्छे से तैयार हो गई है और तीनों में पॉट्स में मैंने मिट्टी तैयार करके भर लिया है। तो इस तरह की मिट्टी बनाएँगे दोस्तों तो रोज़ के प्लांट्स में बहुत अच्छे अच्छे फ्लावर खिलते रहेंगे बड़े बड़े साइज़ का। क्योंकि पोटास हमारे रोज़ प्लांट्स के लिए बहुत अच्छा है तो पोटास ज़रूर डालिएगा मिट्टी बनाते समय। तो थोड़ी सी देख रहे हैं ना मैं पोटास डाली हूँ। तो इन सब प्लांट्स के लिए पोटास बहुत ही हेल्दी होता है, बहुत अच्छा होता है हमारे प्लांट्स के लिए, रोज़ प्लांट्स के लिए। तो चलिए इसको लगाती हूँ। तो ये प्लांट जो रोज़ प्लांट है इसको मैं निकालती हूँ पॉली बैग से और थोड़ी सी इसके ब्रांच जो थोड़े टूट गए हैं क्योंकि लादने वक्त मेरे बैग में से टूट गया था, बहुत सारे प्लांट थे। तो ये देखिए दोस्तों, ये है मिट्टी, चिकनी मिट्टी है यहाँ, आधे में चिकनी मिट्टी है और आधे के ऊपर इसमें राइस बॉन है और जो धान की भूसी होती है ना वो है ऊपर से। तो मैं धान की भूसी नहीं निकालूँगी और चिकनी मिट्टी निकाल देती हूँ। धान की भूसी हमारे रोज़ प्लांट्स के लिए बहुत अच्छी होती है, उसमें पौधे बहुत ग्रोथ करते हैं। तो धान की भूसी मैंने नहीं निकाला है और चिकनी मिट्टी जितनी भी थी आधे में वो सब निकाल दिया है मैंने। तो इस तरह देखिए, और ज़्यादा डीप नहीं लगाऊँगी ताकि जब डीप लगा देंगे तो रूट्स नीचे तक चले जाएँगे। तो इस तरह पॉट्स के ऊपर ही मैं प्लांट लगाऊँगी। तो ये इसमें भी देखिए दोस्तों, ये चिकनी मिट्टी है नीचे, तो चिकनी मिट्टी को निकाल देती हूँ मैं। और ऊपर ये जो राइस है, राइस की जो भूसी है उसको मैं नहीं निकालूँगी और इसको भी इसी तरह ऊपर से लगा के मिट्टी थोड़ी सी भर देती हूँ। तो तीनों प्लांट्स मैं इसी तरह लगा देती हूँ। देखिए यहाँ से रोज़ प्लांट बहुत खूबसूरत होता है, कई तरह के बहुत सारे इसमें कलर आते हैं, बहुत सारे प्लांट इसके हेल्दी भी हैं। तो इस तरह सभी प्लांट्स को इसी तरह लगा देती हूँ। तो तीसरा प्लांट भी देखिए दोस्तों, ये मैंने लगा रही हूँ, ये ये येलो कलर का जो है, इसमें भी देखिए ये नीचे में चिकनी मिट्टी है। तो चिकनी मिट्टी को हटाना ज़रूरी है, अगर चिकनी मिट्टी नहीं हटाएँगे तो प्लांट हमारा ग्रोथ नहीं कर पाएगा। तो चिकनी मिट्टी को हटाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और ऊपर से ये हम मिट्टी अल, अलग से रख देते हैं जो हम मिट्टी बनाए हैं, ताकि हमारा प्लांट ग्रोथ करता रहे। और ये जो भूसी रखी, धान की भूसी है, उस वो उसमें प्लांट बहुत ग्रो करता है। तो इस तरह ये भूसी को मैंने नहीं हटाया है और इस तरह मैंने देखिए तीनों प्लांट मैंने जो नर्सरी से लाए थे वो लगा दिया है।
अब पानी ऐड कर देते हैं इसमें। तो पानी हम पूरे भरपूर मात्रा में देंगे और पानी देने के बाद दो तीन दिन तक हम इसको सेडी सेम में रखेंगे। यानी जहाँ दो तीन दिन की धूप आती है, दो तीन घंटे की धूप आती हो, वहाँ रखेंगे और उसके बाद हम उसको धूप में रख देंगे। तो इस तरह देखिए मैंने ये रिपोर्ट कर दिया। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो? अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ अपनी कमेंट ज़रूर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।